Hi everyone and welcome to educaptain. So यार आपकी Boards Booster series में आज जो चैप्टर हम शुरू कर रहे हैं उसका टाइटल है The last lesson और इसके हमारे ऑथर हैं अल्फोंसो डॉडेट। यार ये चैप्टर पढ़ के आपको बहुत सारी चीज़ें फील होंगी। सबसे पहले आपको एक लैंग्वेज की इंपॉर्टेंस फील होगी। दूसरा, जो हमारी ये आदत होती है कि यार छोड़ आज नहीं कल कर लूँगा, कल नहीं परसों कर लूँगा, ये सारी आदतें हमारा कितना हमें बाद में रिग्रेट देती है उसके बारे में आपको फील होगा। साथ ही साथ आपको ये फील होगा कि भाई अगर एकदम से आपको कोई ये कह देना कि कल से आपके देश में ये लैंग्वेज बोली ही नहीं जाएगी, मतलब कि अगर मान लो कल को आपको कह दे कि भाई हिंदी नहीं बोली जाएगी, आपको ऐसा फील होगा कि भाई मेरे कपड़े मुझसे किसने छीन लिए। तो हमारी आइडेंटिटी हमारी एक लैंग्वेज है, तो ये सारी इंपॉर्टेंस आपको इस चैप्टर के अंदर फील होगी। बाकी आपके लिए प्रॉपर चीज़ें थाली के अंदर सजा के हमने रखी हुई है। जैसे आपसे मैंने वादा किया था, इस चैप्टर के एंड में एक क्वेश्चन मैंने आपके लिए सजा के रखा हुआ है, वो उन स्टूडेंट्स के लिए जो कि कुछ मिनटों के अंदर, कुछ घंटों के अंदर उनका एग्जाम है। बाकी अगर आपके पास 24 घंटे से ज़्यादा का समय है मेरे भाई, तो educaptain की एप्लीकेशन कर लेना इंस्टॉल। वहाँ पर फ्री कोर्स वाले सेक्शन में जाके Class 12th की एक प्लेलिस्ट मिली हुई है, वहाँ पर आपको सारे ही चैप्टर्स की प्रॉपर पीडीएफ्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की मिल जाएगी। उन चैप्टर्स को, उन क्वेश्चंस को करके आपको आपके एग्जाम में ज़रूर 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 जाना है। तो मेरे भाई आपका पढ़ने का हमने प्रॉपर कर दिया है इंतजाम, छोड़ो बहाना और बजा दो गाना।
educaptain के साथ अपने सपने साकार करें, बोर्ड्स हो या सीयूईटी हम आपके साथ चले। स्टेप बाय स्टेप हम आपको करें गाइड, टॉपर्स की गिनती में आप अपने नाम रहिए। मजा भी पढ़ाई भी ये Boards Booster, कोई वजह नहीं भाई से ना नो तू कर, तुम भी टॉपर टॉप कर विद educaptain।
ऑलराइट, सो यार चैप्टर पे जाने से पहले हमें थोड़ा सा हमारे ऑथर के बारे में जानना पड़ेगा और ये टाइम फ्रेम कौन सा है उसको भी जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यार देखो, अल्फोंसो डॉडेट ने बात की है जब आपकी फ्रांस और आपके प्रशिया की वॉर हुई थी। अब यहाँ प्रशिया हमारा कौन सा है? प्रशिया है हमारा, हमारा अगर मैं आज का जर्मन, पोलैंड और कुछ ऑस्ट्रिया का पार्ट अगर कंबाइन कर दूँ तो वो उस टाइम पे प्रशिया कहा जाता था और उसको लीड करते थे बिस्मार्क। तो हुआ क्या, जब ये लड़ाई हुई तो फ्रांस हमारा जो है वो हार गया और उन्होंने कुछ पार्ट अल्सासे का और हमारा लॉरेन का ये जो है प्रशिया ने कब्जा कर लिया। ठीक है, अब उसके बाद की कहानी आगे है। तो यहाँ पे हमारे ऑथर कहते हैं कि भाई स्कूल जा रहे थे वो, ठीक है, और उन्हें उस दिन बहुत ज़्यादा डर लग रहा था। मिस्टर हैमल, यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा, मैंने जो हाईलाइट किया हुआ है ना, मैं सिर्फ उन्हीं उन्हीं लाइन को पढ़ूंगा और आपको प्रॉपर चैप्टर तसल्ली से समझ में आना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे ड्रेड का मतलब उन्होंने कहा है बहुत ही डरे हुए थे। मिस्टर हैमल जो कि उनके टीचर थे वो उनसे कुछ क्वेश्चंस पूछने वाले थे पार्टिसिपल पे। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके टीचर ने आपसे कल कह दिया कि बेटा अगर कल पढ़ के नहीं आए तो तुम्हारी धुनाई है ढंग से, तो क्या है कि अगर आपने नहीं पढ़ा तो आप थोड़े थोड़े डरते हुए स्कूल जाते हो उस दिन, ठीक है, और आपका मन करता है कि यार आज भाग जाऊं या कहीं कुछ कर लूं या वो कर लूं, वही सारा सिनेरियो यहाँ पे। वो बहुत डरे हुए थे क्यों? क्योंकि पार्टिसिपल्स पे क्वेश्चंस पूछने वाले थे। अब ये पार्टिसिपल क्या होता है? भाई पार्टिसिपल होता है हमारे ग्रामर्स का एक जो हमारी वर्ब्स वाला चैप्टर होता है वहाँ पे हम पार्टिसिपल्स पढ़ते हैं, तो ग्रामर के बारे में कुछ पूछना चाह रहे थे, ठीक है। तो फिर कहते हैं कि कुछ टाइम के लिए तो उन्हें ऐसा लगा कि वो क्लास से मतलब बाहर अपना दिन स्पेंड करे, वहाँ पे चिड़िया जो है चहचहा रही है, वहाँ पे सौ मिल के अंदर लकड़ियाँ आ रही है। सौ मिल क्या होता है, एक ऐसी फैक्ट्री टाइप होती है जहाँ पे पेड़ की प्रॉपर लकड़ी आती है कट कर, और वो बड़े बड़े प्लैंक्स के अंदर अच्छे से उनकी कटिंग होके वहाँ पे जो है वो तैयार किए जाते हैं, उसको हम सॉमिल कहते हैं। तो कहते हैं ये बहुत ही ज़्यादा टैम्पटिंग था, मतलब ये बहुत ज़्यादा टैम्पटिंग था उससे कि अपने जाके पार्टिसिपल के ऊपर वो क्वेश्चंस का जवाब दे। लेकिन फिर फिर वो कहते हैं कि भाई नहीं, मैंने खुद को रोका और मैं स्कूल गया। और कह रहा है कि जब मैं टाउन हॉल से पास हुआ, अभी टाउन हॉल क्या क्या होता है यार, देखो वेस्टर्न कंट्रीज़ के अंदर छोटी छोटी जब जगह होती है तो वहाँ पे जितने भी बड़े बड़े नोटिस लगते हैं, यहाँ पे जितने भी बड़े बड़े अधिकारी अब बैठकर मीटिंग्स करते हैं, वो टाउन हॉल होता है। तो कह रहे हैं कि टाउन हॉल के पास से जब वो क्रॉस कर रहा था तो उसने वहाँ पे क्राउड को देखा, और जो बुलेटिन बोर्ड बुलेटिन बोर्ड होता है भाई, जितनी भी इंफॉर्मेशन होते हैं उस बुलेटिन बोर्ड के ऊपर वहाँ पे लगती है। तो क्राउड को देखा बुलेटिन बोर्ड के पास द ड्राफ्ट, ड्राफ्ट होता है कि यार देखो जब आपकी कंट्री हार रही होती है या बहुत ज़्यादा उसके ऊपर संकट आया होता है, तो उस टाइम पे जो है कंपलसरी जो है लोगों को मिलिट्री के अंदर भर्ती किया जाता है ताकि वो अपने नेशन को प्रोटेक्ट कर सके। तो ड्राफ्ट, ठीक है, उसके बाद वो वहाँ पे जाते जाते चलता चलता सोच रहा, कह रहा है विदाउट स्टॉपिंग, रुका नहीं, कह रहा भाई अब क्या मैटर हो गया है यहाँ पे, अब ये लोग क्यों खड़े हैं यहाँ पे, ठीक है, बच्चा जा रहा है, ठीक है। अब उसके बाद क्या होता है, तो यहाँ पे वो देखते हैं apprentice you will get your school in plenty of time. अब देखो यहाँ पे वो क्या है, वो चलता चलता जा रहा है, तो वहां पे उसे ब्लैक स्मिथ मिलता है, उस ब्लैक स्मिथ वॉचर मिलता है अपने अप्रेंटिस के साथ। अप्रेंटिस क्या होता है भाई, एक तरीके का चेला होता है, यहाँ पे देख सकते हो, a person who is learning a trade from a skilled employer having agreed to work और a fixed period of of a fixed period of time at a low wages, ठीक है, काइंड ऑफ चेला, अपने चेले के साथ खड़ा होता है। तो बच्चा जब भागता भागता जा रहा है उसको बोलता है कि मेरे भाई आराम से जा, तसल्ली से जा, आराम से तो अपने स्कूल पहुंच जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं आ रही। तो फिर क्या है, यहाँ पे वो भागता भागता जो है अपने स्कूल पहुंचा। अब यहाँ पे जब हम स्कूल पहुंचते हैं तो वो बच्चे ने ये सोचा था कि भाई जब मैं स्कूल पहुंचूंगा ना तो स्कूल के अंदर जो बसल होता है, यूनिसन होता है, बसल यूनिसन का मतलब होता है भाई जैसे बसल होता है बहुत सारी नॉइज होती है, यूनिसन होता है जैसे आपने सुना होगा ना, हम क्लास के अंदर खड़े होते हैं, गुड मॉर्निंग मैम, एक साथ बच्चे जो है इसको बोल रहे होते हैं, उसको that is unison. तो कहते हैं कि जब वो वो सोच के गया था कि इस चहचहाट के अंदर, इस शोर के अंदर वो कहीं जाके अपना चुपचाप जाके क्लास में बैठ जाएगा ताकि उसके टीचर को पता भी ना चले और आराम से उस क्राउड के अंदर घुल जाए। लेकिन कहता है बट ये ऐसा नहीं था, ठीक है। आ, वो कहते, देखो यहाँ पे लिखा है डेस्क विदाउट बीइंग सीन, वो अपने डेस्क पे जाके चुपचाप बैठ जाएगा, किसी को दिखे भी ना। बट वो क्या थी, एक संडे मॉर्निंग की तरह सुबह थी, वहां पे पूरा स्कूल शांत, कोई चहचहाने की आवाज़ नहीं है, कोई यहाँ पे अनईजन नहीं हो रहा, बिल्कुल एकदम शांत है और सारे बच्चे ऑलरेडी अपने अपने प्लेसेस पर हैं। वो कह रहे हैं कि how I blushed and how frightened I was. वो कह रहे हैं कि भाई अब मुझे ये था कि मुझे टीचर के सबके सामने जाके बैठना था, टीचर के सामने भी और बच्चों के सामने, सबके सामने जाके मुझे वहाँ पे बैठना था। और ये मेरे लिए बहुत ही डरावना था कि भाई सारे बच्चे बैठे, मैंने तो सोचा था कि मैं सुमड़ी में गुमड़ी करके बैठ जाऊँगा जाके, बट ऐसा नहीं हुआ। कितना डरावना था वो मेरे लिए। फिर वो यहाँ पे कहता है कि उनके टीचर मिस्टर हैमल उनको बहुत पोलाइटली कहा, go to your place quickly little Franz, we were beginning to, uh, beginning without you. कह रहा है कि उन्होंने, उनके टीचर ने बहुत आराम से उन्हें कहा, उन्हें नहीं डांटा, उन्होंने कहा कोई बात नहीं, जाके अपनी टी-, अपनी सीट पर बैठो और हम तो तुम्हारे बिना बस शुरू ही करने वाले थे, मतलब तुम्हारा इंतजार कर रहे थे, ठीक है। फिर उस दिन वो देखते हैं कि जो उनके टीचर है ना, वो बड़ा ही शानदार सा ब्यूटीफुल ग्रीन कोट पहनते हैं, his frilled shirt, frilled shirt होता है, आपने हेरा फेरी के अंदर देखे होगे ना, यहाँ पे शर्ट के ऊपर कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ ऐसे लगा होता है, that is frilled shirt थी। और उनकी ब-, अ, ब्लैक सिल्क कैप जिनके ऊपर एम्ब्रॉयडरी का काम हो रखा था, और वो यूजुअली ये कपड़े नहीं पहनते हैं। उनके टीचर कौन? मिस्टर हैमल। वो जब इंस्पेक्शन होता है स्कूल के अंदर या कोई प्राइज डे होता था तब वो इस तरीके का कपड़े पहनते थे, बट, अ, आज तो ऐसा कुछ भी नहीं था, फिर भी उन्होंने ये कपड़े पहने थे। अब यहाँ पे सोलम का मतलब होता है जो, अ, जो स्कूल था वो पूरी चीज़ जो थी वो पूरे मॉर्निंग उसे बहुत ही स्ट्रेंज, बहुत ही सीरियस सा लग रहा था, ठीक है। फिर वो देखता है कि यहाँ पे जो भाई जो बेंच, बेंचेस होते हैं हमारे लास्ट बेंचेस जो अक्सर खाली होते थे, वो इस सुबह खाली नहीं थे, वहाँ पे लोग बैठे हुए थे। कौन कौन बैठा हुआ था? ऑल हॉसर। हॉसर उस टाइम पे कुछ एक कास्ट के, कुछ कास्ट के लोग थे जो कि वहाँ पे बैक, अ, पीछे टेबल पे बैठे हुए थे। With his three, uh, cornered hat, the farmer mayor, the former mayor, the former postmaster, the several other beside. वो कह रहा है कि वहाँ पे जो पुराने फॉर्मर का मतलब जो पहले मेयर हुआ करते थे, जो, अ, पोस्ट मास्टर हुआ करते थे पहले के, वो सारे लोग वहाँ पे बैठे हुए हैं, उन्हीं के साथ कुछ और लोग बैठे हुए। कह रहे हैं कि भाई ये एक कॉमन मॉर्निंग नहीं है, कॉमन सुबह नहीं है, यहाँ पे अभी कुछ ना कुछ अटपटा सा है यहाँ पर। फिर वहाँ पे कहता है कि everybody looked sad and Hauser had bought an old primer. Primer होता है, आप कह सकते हो कायदा, जिसे हम कहते हैं ना बचपन में, का से कबूतर खा से खरगोश, वो जब पढ़ते थे, that is, uh, primer. देखो, a book containing basic fact about a subject. हम किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए जो बेसिक चीज़ें पढ़ होते हैं वो that is primer. थम्ड का मतलब होता है वो बहुत ही, अ, मुड़ा हुआ सा, तुड़ा हुआ सा प्राइमर उसके हाथ में था, ठीक है। फिर उसके बाद, अ, क्या कहते हैं, while I was wondering, uh, it all, Mister Hamel mounted his chair and in the same grave and gentle tone, उन्होंने पता है क्या कहा मिस्टर हैमल ने, वो कह रहा है कि जब तक मैं फिगर आउट कर रहा था ना कि भाई चल क्या रहा है, मेरे पीछे कौन ये लोग आके बैठे हुए हैं, ये क्यों बैठे हुए हैं यहाँ पे, इतने में मिस्टर हैमल ने बहुत ही सहमी हुई आवाज़ में बोला, This is the last lesson. उन्होंने बोला ये आपका आज जो है आखिरी चैप्टर है। क्यों आखिरी लेसन है? क्यों? क्योंकि ऑर्डर आया है बर्लिन से कि अब आपको सिर्फ जर्मन पढ़ाई जाएगी। इसीलिए मैंने आपका जो है बैकग्राउंड थोड़ा सा सेट किया था। फ्रांस के लोगों पे जब प्रूशियन ने जो है कब्जा किया तो उन्होंने बोला कि हटाओ ये फ्रांस, फ्रांस नहीं पढ़े पढ़ाई जाएगी अब यहाँ पे, अब यहाँ पे जर्मन पढ़ाई जाएगी। तो वो बच्चा हिल गया कि भाई ये क्या हो रहा है यहाँ पे, जर्मन पढ़ाने की बात हो रही है, फ्रांस। वो कह रहे हैं कि this is your last French lesson. उनके टीचर ने बोला कि ये आज आपका लास्ट फ्रेंच लेसन है। वो कहते हैं कि what a thunder clap, ये कह रहे हैं कि भाई ये कैसा एक शौक लगा है मुझे। कहता है ओ the riches, वो कहते हैं कि वो लोग जो टाउन हॉल के बाहर खड़े थे वो ये उदास लोग थे क्या सारे। कहते हैं कि I hardly knew how to write. वो कह रहे हैं कि फ्रेंच मैंने सीखी ही नहीं ठीक से, मुझे नहीं आती अभी ठीक से लिखनी भी, क्या मुझे नहीं पढ़नी है अभी ये सारी चैप्टर फिर से, क्यों हो रहा है ये सब। फिर वो कहता है कि काश मैं पढ़ लेता और काश मैं वो चिड़ियाओं के अंडे और going sliding on the Saar, कहते हैं कि काश मैं वो चिड़ियाओं के अंडे देखने नहीं जाता, सार पे स्लाइड करने नहीं जाता। यार सार क्या होता है, देखो इस तरीके का ना एक एरिया होता है, यहाँ पे आप देख रहे हो, यहाँ पे ये ना थोड़ी सी ढलान होती है, तो इस पे जाके बच्चे जो है वो ऐसे झूल ऐसे करके स्लाइड करते हैं। तो कह रहा है काश मैं वो सब नहीं करता। माई बुक्स जो कि मुझे न्यूसेंस लगती थी कुछ टाइम पहले तक, मतलब ग्रामर की बुक, मेरी हिस्ट्री की बुक्स, ये मेरे उस दोस्त की तरह बन चुकी हैं। अब इस मोमेंट पे मुझे उस दोस्त की तरह लग रही है जिनको मैं कभी छोड़ना नहीं चाहता हूँ। ये मुझे बहुत पहले अजीब लगती थी, बट अब मेरी बहुत अच्छी दोस्त मुझे लग रही है। वो एकदम पागल हो गया कि भाई ये क्या चल रहा है, ये लास्ट लेसन कैसे है, मैंने तो अभी फ्रेंच अभी ठीक से सीखी ही नहीं, कैसे क्या हो रहा है यहाँ पे ये। फिर आगे देख वो कहता है कि यार मैं कितना कितना खराब इंसान समझता था हमारे टीचर मिस्टर हैमल को, मैं कितना क्रैंकी समझता था इन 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 सबको। कहता पुअर मैन, कह रहा ओ अब मुझे समझ में आ रहा है कि it was in honour of his last lesson. कहता है कि ये जो लोग पीछे बैठे हैं, ये जो हमारे हमारे मिस्टर हैमल का आज आखिरी लेसन है ना, तभी ये नए कपड़े पहन कर आए, वो वाले कपड़े पहन कर आए जो यूजुअली नहीं पहनते हैं। और now I understood the village were sitting. अब वो कह रहे हैं कि अब मुझे समझ में आ रहा है कि लोग पीछे क्यों बैठे हैं, क्योंकि ये यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से लेके इट से लेके मोर तक इसको पढ़ना। It was because क्यों they were sorry to they had not gone to school more. कह रहे हैं कि वो लोग पीछे इसलिए बैठे थे क्योंकि वो भी स्कूल नहीं गए थे। It was their way of thanking our master for his forty years of faithful service and of showing the respect for the country that that was theirs no more. वो वो सारे अपने टीचर को वहां पे thank thanks देने आए थे कि भाई चालीस साल से वो वहां पे पढ़ा रहे हैं, वो उनके ऑनर के अंदर वहां पे आए थे, सारे लोग उनके पीछे बैठे हुए थे, उनका लेसन सुन रहे थे।
कहता कि जितने में मैं ये सारी चीज़ें सोच रहा था, मेरा नाम बुलाया गया और मुझे कहा गया रिसाइट करो, मतलब पढ़ो तुम आगे, तुम बोलो। कहता मैं चाहता था कि मैं बहुत लाउड, बहुत क्लियर, बिना किसी मिस्टेक के पढ़ूं, बट मेरा फर्स्ट वर्ड ही खराब निकला और मैं वहां पे खड़ा का खड़ा ही रह गया। कहता है और मेरी हिम्मत ही नहीं हुई कि मैं ऐसे नीचे देख रहा हूँ ना, तो मेरी हिम्मत ही नहीं कि मैं ऐसे ऊपर की तरफ भी देख पाऊँ। फिर आगे कहता है, फिर उनके टीचर हैमल ने कहा कि I won't scold you, कह रहा मैं आपको डांटूंगा नहीं। Every day we have said to our self, bah I have plenty of time. उनके टीचर अब क्या कहते हैं, कहते हैं हम हर रोज़ अपने से खुद से कहते हैं कि अरे बहुत टाइम है, कर लेंगे, जो कि आप भी यूजुअली करते ही हो ऐसा, कह रहा है बहुत टाइम है अभी तो, अरे यार दस दिन है अभी तो आराम से कर लेंगे। I learn it tomorrow, मैं कल सीखूंगा। And now you have where we have come out, अब आप देखो कि हम कहाँ आ चुके हैं। कहता now those fellows, यहाँ पे फेलोज की बात पता है किसकी कही गई है, वो जो सोल्जर्स, वो जो प्रशियन सोल्जर्स बाहर गए हैं वो क्या बोलेंगे। कहते हैं कि तुम क्यों प्रिटेंड कर रहे हो कि तुम फ्रेंच मैन। उनके, उनके टीचर देखो मिस्टर हैमल क्या कह रहे हैं, कह रहे जो सोल्जर बाहर खड़े हैं ना, ये आपको बोलेंगे कि भाई तुम प्रिटेंड भी मत करो कि तुम फ्रेंच हो। क्यों? क्योंकि तुम ना ही बोल सकते हो फ्रेंच और ना ही लिख सकते हो फ्रेंच। तुम अपनी खुद की लैंग्वेज ना लिख सकते हो ना ही बोल सकते हो। कितनी गहरी बात उन्होंने यहाँ पे बोली है भाई, ठीक है। कहते हैं कि कोई बात नहीं, your parents वो भी इतने वरीड नहीं थे तुम्हार, तुम्हें कि तुम इस चीज़ को सीखो। इवन दे प्रेफर्ड, उन्होंने हमेशा से एक कोशिश की थी कि तुम किसी फार्म के अंदर जाके काम करोगे, किसी मिल के अंदर काम करोगे और उनको कुछ पैसा और ला के दोगे। कह रहे इसमें सिर्फ तुम्हारे पेरेंट्स की गलती है, तुम्हारी गलती नहीं है, मेरी भी गलती है यार। मैंने भी, मैं भी खुद को ब्लेम करता हूँ कि तुम यहाँ पे आते थे, मैं तुम्हें अपने गार्डन के अंदर, यार देखो पहले क्या होता था कि जो भी हमारे स्कूल्स होते हैं उनके बाहर छोटा सा गार्डन होता था, तो ये मिस्टर हैमल जो कि वहीं रहते थे, उन्हीं का स्कूल था, तो ये बच्चों को बोल देते थे कि भाई जाके बाहर जो है पौधों में पानी डाल दो। कहता है जब मुझे फिशिंग के लिए जाना होता तो मैं हॉलीडे भी तो कह देता था तुम्हें, ठीक है। तो यहाँ पे कहता है कि मिस्टर हैमल फिर बाद में कहते हैं कि यार ये जो फ्रेंच लैंग्वेज है ना, ये बहुत ब्यूटीफुल लैंग्वेज है, बहुत प्यारी लैंग्वेज है, the most clearest, the most logical and we must guard it among and never forget it. वो कहता है कि हमें इसे प्रोटेक्ट करना चाहिए, हमें कभी नहीं भूलना चाहिए। फिर उसके बाद कहते हैं then he open a grammar and read our, read us our lesson. फिर उन्होंने ग्रामर खोली और उन्होंने जो है पढ़ना शुरू किया। कहते हैं I was amazed, वो कह रहा है मैं बहुत एकदम अमेज हो गया कि भाई ये सारी चीज़ें बहुत ईजी लग रही थी मुझे, मैंने इतना ध्यान से कभी सुना ही नहीं था। मैं everything with so much patience, बहुत पेशेंसली टीचर भी पढ़ा रहे थे वहाँ पे और हम भी बहुत शांति से बहुत तसल्ली से <coughs> सुन रहे थे। क्यों?
क्योंकि यहाँ पे जो मिस्टर हैमल थे ना, ये चाहते थे कि यार ये मेरा आखिरी लेसन है, मैं इसके बाद नहीं पढ़ाऊँगा, मैं एक ही स्ट्रोक के अंदर मैक्सिमम कंटेंट, मैक्सिमम चीज़ें इनके दिमाग के अंदर डाल दूँ ताकि ये फ्रेंच लैंग्वेज को बचा सके, इनको प्रोटेक्ट कर सके, इनको कभी ना भूले, ठीक है। कहता है कि after the grammar we had a right lesson in writing. फिर कहता है ग्रामर के बाद इनका राइटिंग का लेसन भी आया, तो मिस्टर हैमल ने क्या किया, उनको न्यू कॉपीज दी और उन कॉपीज के ऊपर क्या लिखा था, फ्रांस अलास्के, फ्रांस अलास्के। कहता है कि बिल्कुल इस तरीके से लग रहा था जैसे कि कोई फ्लैग हमें जो है क्लास के अंदर दिया जा रहा है, हर किसी टेबल पे फ्रांस अलास्के ऐसे लिखा हुआ था, तो ये फ्रांस का कुछ हमें झंडा लग रहा था कि बस हमें इसके अंदर डंडा लगाना और खड़ा कर देना है। कहता है the only sound was scratching of the pen over the paper. कह रहा है कि इतनी शांति थी कि सिर्फ पेन के ऊपर पेप-, जो पेपर के ऊपर पेन चलने की जो है वो आवाज़ हमें आ रही थी। कहते थे लिटिल वंस, कि वहाँ पे और भी जो छोटे बच्चे थे वो भी बिल्कुल इस तरीके से वहाँ पे उनकी बातें सुन रहे थे। बहुत छोटे-छोटे बच्चे इस तरीके से रिएक्ट कर रहे थे कि वो भी फ्रेंच लग रहे थे प्रॉपर कि हाँ हम भी, हम भी फ्रेंच हैं, हमें भी फ्रेंच आती है, ठीक है। फिर उसके बाद कहते हैं फिर वहाँ पे on the roof the pigeon cooed very low. अब वो देख रहा है कि ऊपर रूफ पे पिजन जो है बहुत ही धीमी आवाज़ के अंदर, वो भी बहुत धीमी आवाज़ में कू कू कर रहे हैं। वो क्या कह रहे हैं, क्या ये जर्मन इन्हें भी बोलेंगे कि तुम भी जर्मन के अंदर ही कू कू करो, वो इस तरीके से सोच रहा है, ठीक है। फिर वो कहता है कि whenever I looked up from my writing, कहते हैं मैं जैसे लिख रहा हूँ और लिखते लिखते जैसे मैं ऊपर की तरफ देख रहा हूँ ना, वो देखता है कि मिस्टर हैमल जो है ना वो गेज करे, गेज मतलब बहुत ही इंटेंस लुक से सारी चीज़ों को देख रहे हैं। वो इस तरीके उसको वो, वो इस तरीके से बताते हैं कि वो सारी चीज़ों को इस तरीके से देख रहे हैं कि वो चाहते हैं कि सारी चीज़ें, सारा दृश्य उनके माइंड के अंदर फिक्स हो जाए। वो छोटा सा स्कूल, वो फोर्टी ईयर्स से वो जो एक सेम प्लेस पे पढ़ा रहे हैं, वही सेम गार्डन आउटसाइड, वही सेम क्लास उनके सामने, वो सारी चीज़ें वो चाहते हैं मिस्टर हैमल कि उनकी आँखों में बस जाए। बस चेंज हुआ है तो हुआ क्या, थोड़े से जो हमारे डेस्क है वो ख़राब हो गए हैं, वॉलनट ट्री जो है वो थोड़े से बड़े हो गए हैं, हॉफाइन के जो प्लांट्स होते हैं, एक हॉफाइन का प्लांट ऐसे होता है जैसे मनी प्लांट होता है ना, वो बढ़ता ही रहता है, बढ़ता रहता है, कहता है वो भी विंडो के चारों ओर जो है ऐसे घूम गए हैं, ठीक है। फिर उसके बाद मतलब ये कहते हैं कि ये बिल्कुल दिल तोड़ने वाली बात थी जब उनकी सिस्टर ने ऊपर से उन्हें आवाज़ लगाई कि रूम में आ, आ, आ जाओ, हम अब, अब हमें अपने ट्रंक पैक करने हैं। मतलब ट्रंक होता है, आ, आ, उसके अंदर एक संदूक होती है, उसके अंदर हम सारा सामान पैक करते हैं और हमें जो है द कंट्री नेक्स्ट डे, हमें जो है कंट्री साइड, देखो कंट्री जो होता है फॉरेन कंट्री के अंदर जैसे गाँव वाली जो जगह होती है उसको कंट्री साइड कहा जाता है, तो हमें गाँव जो है वो शिफ्ट होना है, ठीक है। But he had courage to hear every lesson, but यहाँ पे वो कह रहे हैं कि भाई उनके पास इतना करेज था कि वो सारा, सारे लेसन सुन सकते थे। After writing he had a lesson in history, history का भी लेसन हुआ। The baby chanting there बा बी बी बू बो, मतलब वो जो कायदे में पढ़ते हैं ना बा बे बी बी बो, ये वो भी जो है वो बोल रहे हैं। हॉसर जो था उसने जो है अपना प्राइमर हाथ में लिया, holding his primer in both hand, spell the letters with them. वो जो बच्चे उनके साथ बा बे बी बी बो वो बोल रहे थे, वो भी उसने भी अपना कायदा लिया, वो भी उनके साथ बोलने लगा बा बे बी बो बू, ताकि वो भी प्रोटेक्ट कर सके, इस लैंग्वेज को बचा सके, ठीक है। कहते हैं ये जो, जो पूरा सिनेरियो था ना वो मतलब बहुत ही ज़्यादा इमोशनल था, और हॉसर को देख के हम लाफ भी करना चाहते थे कि यार ये क्या कर रहा है, और सेम टाइम पे हमारा दिल भी बहुत ही ज़्यादा मायूस था, हम बहुत ज़्यादा एकदम रोने का मन कर रहा था कि यार कि ये आखिरी लेसन है यार सारा सारी चीज़ों का, मिस्टर हैमल आज हमें आखिरी बार पढ़ा है, इसके बाद हम फ्रेंच पढ़ ही नहीं पाएंगे। Then उसके बाद क्या कहते हैं, all at once the church clock strike, uh, struck twelve, कहते हैं बारह बजे वो घंटा बचा। The, uh, Angelus, uh, angles होता है जो हमारा उस टाइम पे कुछ प्रेयर होती है, ठीक है। कहते हैं सेम टाइम पे ट्रम्पेट्स बजे प्रशियंस के, ठीक है, और रिटर्निंग ड्रिल थी वो उनके सोल्जर्स की रिटर्निंग ड्रिल थी। मिस्टर हैमल खड़े हुए, उनके चेहरे पे वेरी पेल, मतलब उनके चेहरे की रंगत बिल्कुल उड़ी हुई है, अपनी चेयर से खड़े हुए, वो खड़े होके कुछ ना कुछ कहना चाह रहे हैं, ऐसे आए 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 करके कुछ ऐसे कहना चाह रहे, बट कुछ उनके गले में अटका हुआ है कि वो कह ही नहीं पा रहे। उन्होंने फिर बड़े-बड़े एक चौक का पीस लिया और बोर्ड पे, सिर्फ ब्लैक बोर्ड पे एक लिखा वीव ल फ्रांस। वीव ल फ्रांस का मतलब होता है लॉन्ग लिव फ्रांस। और उन्होंने जैसे मान लो मेरे सामने ये बोर्ड है, मैंने लिखा ऐसे, और ये सब लिखने के बाद मैंने अपना सर ऐसे बोर्ड पे मारा और ऐसे बोल दिया कि जाओ यार, बस आज का स्कूल यहीं ख़त्म होता है। तो I hope आपको क्लैरिटी मिली होगी यार, एक टीचर जो चाहते हैं प्रोटेक्ट करना, उस लैंग्वेज को प्रोटेक्ट करना, और वो जो, वो जो बच्चा जिसको इतने अच्छी तरीके से वो सारा सिनेरियो याद है। I hope आपने सेशन को एंजॉय किया होगा, इस, इस पूरे चैप्टर को बहुत अच्छे से एंजॉय किया होगा। मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताना आपको एक्सप्लेनेशन कैसी लगी है। अब अगर कुछ देर के अंदर आपका एग्जाम है ना मेरे भाई, ये क्वेश्चन करके ज़रूर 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 चले जाना। और बाकी अगर आपके पास टाइम है तो एप्लीकेशन के ऊपर प्रॉपर पीडीएफ अरेंज्ड है, जाके वहाँ से देख लेना। सो मिलता हूँ आपसे ऐसे ही किसी नेक्स्ट चैप्टर के अंदर, मुझे दीजिएगा इजाज़त। Till then bye bye and take care.